देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि हम अ, सरकार पे हमेशा उँगली उठा देते हैं कि सरकार को ऐसा करना चाहिए, लेकिन कहीं न कहीं एज़ इंडिविजुअल ये हमारी खुद की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम उस हिंसा को अपने साथ और दूसरों के साथ होने से रोकें। जब किसी लड़की को पहले ही स्टेप पे ये पता चल जाए कि ये लड़का मेरे लिए सही नहीं है, अगर आज ये कर सकता है तो ये कभी भी कर सकता है। तो हो सकता है कि श्रद्धा को ऐसी कोई बात पता हो जिसकी वजह से आफताब ने ऐसा कदम उठाया। हालाँकि ये बहुत ब्रूटल है, किसी भी लड़की के साथ इस हद तक तो अ, किसी भी तरीके की हिंसा नहीं होनी चाहिए। ये।
नमस्कार, next9life देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ प्रज्ञा सिंह। बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे आज के इस खास प्रोग्राम में। प्रोग्राम की शुरुआत करेंगे और बात करेंगे साउथ दिल्ली में हुए श्रद्धा वालकर के केस की। श्रद्धा वालकर के केस में अब तक का सबसे बड़ा चौंकाने वाला खुलासा जो हुआ है वो हुआ है पोस्ट narco test के दौरान। जी हाँ, आपको बता दें कि इस केस का मुख्य आरोपी aftab आमीन पूनावाला, पॉलीग्राफ टेस्ट हो, narco test हो या फिर पोस्ट narco test, इन तीनों टेस्ट में aftab ये कबूल कर चुका है कि उसने श्रद्धा वालकर की जान ली। न केवल श्रद्धा की जान ली बल्कि उसके शव के 35 टुकड़े कर दिल्ली के अलग-अलग इलाकों में फेंक दिया। यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल जो खड़ा हो रहा है कि आखिरकार क्यों aftab ने श्रद्धा की जान ली। यहाँ पर aftab के अगर कन्फेशन पर गौर करें तो aftab का कहना है कि श्रद्धा उससे परेशान थी, उसकी हरकतों से परेशान थी और उससे ब्रेकअप करना चाहती थी और ये चीज aftab को बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रही थी। क्या इस बयान पे भरोसा किया जा सकता है? एक लड़की अगर अपने बॉयफ्रेंड से ब्रेकअप करना चाहे तो क्या गुस्से में एक बॉयफ्रेंड अपनी गर्लफ्रेंड की जान ले लेता है, उसके 35 टुकड़े कर देता है? aftab का ये बयान हर किसी को हैरान कर रहा है। खास तौर पर अगर बात करें तो उन स्पेशलिस्ट की जिन्होंने aftab का narco test किया। दिल्ली पुलिस aftab के इस कन्फेशन पर भरोसा नहीं कर पा रही थी, इसीलिए आज एक बार फिर से aftab का narco test किया गया, जिसे पोस्ट narco test का नाम दिया गया। इस पोस्ट narco test में aftab से एक बार फिर से वही सवाल पूछे गए जो उससे पॉलीग्राफ टेस्ट और narco test के दौरान पूछे गए थे। और यहाँ पर aftab ने आखिरकार ये कबूल कर लिया कि उसने श्रद्धा की जान गुस्से में या फिर हीट ऑफ द मोमेंट में नहीं ली, बल्कि पूरी प्लानिंग के साथ उसने श्रद्धा की जान ली। श्रद्धा समेत 20 से ज्यादा हिंदू लड़कियों को डेट करने वाला aftab आखिरकार क्यों लड़कियों को अपने प्रेम के जाल में फंसा रहा था? अब फाइनली सवाल का जवाब मिल चुका है। लेकिन यहाँ पर अगर हम बात करें कि aftab का कन्फेशन मिल चुका है, लेकिन अब इसके बाद आखिरकार श्रद्धा वालकर के केस में अगला मोड़ क्या होगा, ये हर कोई जानना चाहता है। और इसके लिए यहाँ पर अगर हम बात करें जिस तरह से हर कोई अपनी अलग-अलग प्रतिक्रिया दे रहा है कि अब aftab का कन्फेशन मिल चुका है और aftab को आखिरकार क्या सजा मिलनी चाहिए। आज के इस प्रोग्राम में हमारे साथ नित्या मैम जुड़ी हैं। मैम, सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैम देखिए, aftab का केस इतना रोंगटे खड़े कर देने वाला है कि सिर्फ दिल्ली ही नहीं पूरा देश इस वक्त दहशत में जी रहा है। खास तौर पर लड़कियों की अगर मैं बात करूं, क्योंकि धीरे धीरे ही सही लेकिन अब इंडिया इतना मॉडर्न हो गया है कि लिव इन रिलेशनशिप बहुत नॉर्मल है। सवाल मेरा आपसे ये है कि श्रद्धा के साथ जो कुछ भी हुआ उसके बाद कहीं ना कहीं लड़कियां लिव इन रिलेशनशिप या फिर अपने प्यार जैसी चीजों को लेकर घबराई हुई हैं। कई लड़कियों का ये भी कहना है कि अब वो भी कहीं ना कहीं दूसरे धर्म में अगर उनका किसी से प्यार है, किसी लड़के को पसंद करती है, तो वो उसे उस पर भरोसा नहीं कर पा रही। तो मेरा आपसे सवाल ये होगा कि क्या इस ल-, मतलब इस तरह की कि लड़कियों को क्या करना चाहिए, क्योंकि श्रद्धा एक मॉडर्न लड़की थी, हर तरीके से कह सकते हैं इंडिपेंडेंट थी, लेकिन उसके साथ क्या कुछ हुआ और ऐसे में आखिरकार लड़कियों को अब क्या करना चाहिए, क्योंकि कहीं ना कहीं वो बहुत ज्यादा घबराई हुई है और इस घबराहट से खुद को बचाने के लिए क्या करना चाहिए?
मुझे ऐसा लगता है कि ये सिर्फ एक धर्म या जाति की बात नहीं है, ये तो ऐसा हो रहा है कि बहुत जल्दी-जल्दी ऐसे केसेस हमारे सामने आ रहे हैं।
हम्म।
बट मैं ये कहना चाहूँगी कि लड़कियाँ जितनी इंडिपेंडेंट होती हैं, जितनी एजुकेटेड होती हैं, I don't know कहाँ उनका उस वक्त पे उनका जो थॉट प्रोसेस है वो किस तरफ चला जाता है कि वो प्यार में इतनी ज़्यादा खो जाती हैं कि उनको ये समझ नहीं आता कि उनके लिए जो एक्चुअली सही है वो क्या है।
हम्म।
आपके पेरेंट्स कुछ बोल रहे हैं, आपके रिश्तेदार कुछ बोल रहे हैं, आपका खुद का जो दिल गवाही दे रहा है आप उसको तो मान रहे हो, लेकिन आपका दिमाग भी तो उस वक्त पे काम कर रहा है।
हम्म।
आपका दिल जो कह रहा है वो तो मान लेते हो, लेकिन आपका दिमाग भी आपको एक इशारा देता है कि नहीं ये गलत है। तो मुझे ऐसा लगता है कि श्रद्धा को भी उसके दिमाग ने इशारा दिया था, उनको भी कहीं ना कहीं पता था कि aftab ये जो कर रहा है उसके साथ वो बिल्कुल गलत है, लेकिन शायद कोई वजह हो इसके पीछे, क्योंकि हम हकीकत अभी हम सबके सामने पूरी तरीके से नहीं आई है। तो हो सकता है कि श्रद्धा को ऐसी कोई बात पता हो जिसकी वजह से aftab ने ऐसा कदम उठाया। हालांकि ये बहुत ब्रूटल है, किसी भी लड़की के साथ इस हद तक तो आ, किसी भी तरीके की हिंसा नहीं होनी चाहिए, ये तो हिंसा की हदों को पार करता है वैसे। लेकिन जब किसी लड़की को पहले ही स्टेप पे ये पता चल जाए कि ये लड़का मेरे लिए सही नहीं है, अगर आज ये कर सकता है तो ये कभी भी कर सकता है। घरेलू हिंसा हम अपने बचपन में, अपने अड़ोस पड़ोस में, कई बार बच्चे अपने घर में भी देखते हैं, तो उन्हें उसी से सीख लेना चाहिए। अगर इंसान ऐसा है तो वो ज़िंदगी भर के लिए उसके साथ रहने लायक नहीं है। तो वैसे ही श्रद्धा को भी उस वक्त सोचना चाहिए था कि ये उसके लिए एक सही डिसीजन नहीं है, उसको मूव ऑन करना चाहिए, चाहे वो किसी भी तरीके से घर से वापस आई। कोई भी पेरेंट होंगे अपने बच्चों को किसी भी सिचुएशन में एक्सेप्ट कर लेते हैं जब उनको पता हो कि बच्चे की जान पर बनाई है। दुनिया के कोई भी माता पिता कभी बच्चे को ये नहीं बोलेंगे कि तुम मर रहे हो तो मर जाओ, लेकिन हम आपको एक्सेप्ट नहीं करेंगे। वो उसी टाइम पे श्रद्धा के पास वक्त था, वो जाती अपने पेरेंट्स को बताती कि मेरे साथ ये हो रहा है, and I am damn sure उनके पेरेंट्स उनका साथ देते और aftab की सच्चाई जो इस घिनौने अपराध के बाद बाहर आई है वो बहुत पहले आ चुकी होती।
हम्म। बिल्कुल, तो यहाँ पर साफ तौर पर नित्या मैम का कहना है कि यहाँ पर श्रद्धा को ये चीजें समझने की जरूरत थी और कहीं ना कहीं वो लड़कियां जो इंडिपेंडेंट है, लिव इन रिलेशनशिप में रह रही हैं, उन्हें भी ये चीज समझने की जरूरत है कि आपका दिल जो आपसे कह रहा है उसे सुनिए, लेकिन अगर आपके साथ इस तरीके का कोई भी असॉल्ट हो रहा है तो उसके खिलाफ अपनी आवाज उठाइए। यहाँ पर मैम मेरा आपसे एक और सवाल होगा, aftab का कन्फेशन आ चुका है, वो कबूल कर चुका है कि श्रद्धा की उसने जान ली। यहाँ पर हर कोई अलग-अलग तरह की सजा की मांग कर रहा है। मैं आपसे ये जानना चाहूंगी कि आपके अकॉर्डिंग आपको क्या लगता है कि आखिरकार aftab को क्या सजा मिलनी चाहिए, और साथ ही एज अ नागरिक होने के नाते आप क्या सजेस्ट करती कि इस तरह के अपराधों को रोकने के लिए सरकार या प्रशासन को क्या कदम उठाने की जरूरत है?
देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि हम अ, सरकार पे हमेशा उंगली उठा देते हैं कि सरकार को ऐसा करना चाहिए, लेकिन कहीं ना कहीं एज इंडिविजुअल ये हमारी खुद की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम उस हिंसा को अपने साथ और दूसरों के साथ होने से रोकें, क्योंकि ना तो सरकार ना ही पुलिस हर जगह चप्पे-चप्पे पे नहीं पहुंच सकती है।
हम्म,
आप फ़ोन करेंगे तो वो आएंगे, लेकिन उससे पहले आपकी खुद की भी सतर्कता है।
हम्म,
क्या आपका उस वक्त दिमाग नहीं चल रहा है? क्या आपको नहीं पता आपके लिए क्या सही है?
हम्म।
आपका पहला सवाल क्या था प्रज्ञा?
जी, aftab को क्या सजा मिलनी चाहिए?
सज़ा की बात देखिए, मैं ये कहना चाहूँगी, हमारा एक लॉ है, हम एज ह्यूमन हमें हमें बहुत दुख होता है किसी के साथ कभी कुछ गलत होता है तो हमें ऐसा लगता है कि इसको चौराहे पे ले आओ, इसको ऐसे मारते हैं, इसको ये करते हैं।
हम्म,
लोग बहुत बहुत सारी आजकल सोशल मीडिया पे लोग बहुत ज़्यादा अपनी बातें रखते हैं सामने आके, उसमें बहुत ज़्यादा ब्रूटल बातें भी होती हैं, बट मुझे नहीं लगता हम में से किसी को भी राइट है उस तरीके का स्टेप लेने का।
हम्म, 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 हम्म,
हमारे पास गवर्नमेंट है, अभी ये जो हमारा केस है, श्रद्धा का केस है, वो पुलिस के पास है, गवर्नमेंट उसके लिए खुद से स्टेप लेगी, कोर्ट है वो बताएंगे क्या है। और मुझे ऐसा लगता है कि ये इतना ज़्यादा ब्रूटल है कि इसके लिए गवर्नमेंट कोई ना कोई ऐसा स्टेप ज़रूर लेंगी कि हम सबको तसल्ली होगी कि हाँ एक्चुअली aftab को यही सज़ा मिलनी चाहिए थी।
हम्म। जी, बहुत बहुत धन्यवाद मैम आपका, अ, इस पर अपनी राय हमारे साथ शेयर करने के लिए। तो यहाँ पर देखिए नित्या मैम का साफ तौर पर कहना है कि aftab को जो सजा मिलनी है इस बात का फैसला यहाँ पर प्रशासन करेगा, सरकार करेगी। पुलिस इस वक्त केस में छानबीन कर रही है, लेकिन जिस तरह से aftab की वैन पर कुछ हमलावरों ने तलवारों से हमला किया वो साफ तौर पर गलत था। अब आपकी इसे लेकर क्या राय है कि आखिरकार aftab को क्या सजा मिलनी चाहिए, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। आज के लिए इस खास प्रोग्राम में इतना ही, मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।